Welcome to ETERNAL STUDY। आज है 3 सितंबर 2020 और 3 सितंबर 2020 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो पूरा वीडियो आप एंड तक जरूर देखें। वीडियो के एंड में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, इस क्वेश्चन का आंसर आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में करना होगा। साथ ही साथ अगर वीडियो का पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो आप जाकर डिस्क्रिप्शन बॉक्स से टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। डेली वीडियो के पीडीएफ आपको वहाँ से मिल जाएंगे। कल का क्वेश्चन है, हाल ही में सी प्लेन सर्विस कहाँ शुरू की गई है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन है गुजरात में भारत के पहले सी प्लेन सेवा शुरू की गई है। गुजरात में कहाँ? तो गुजरात के अहमदाबाद में साबरमती आश्रम से स्टैचू ऑफ यूनिटी के तट तक। अच्छा, स्टैचू ऑफ यूनिटी ये विश्व की सबसे लंबी स्टैचू है जिसका हाइट कितना है? पाँच सौ संतानवे मीटर, फाइव नाइन्टी सेवन मीटर। ठीक है, बात है गुजरात की, जो गुजरात के कैपिटल कहाँ है? तो गुजरात की कैपिटल है गांधीनगर। लोकसभा क्षेत्र है किसका? तो गृह मंत्री हैं अमित शाह। गुजरात ने हाल ही में सुजलाम सुफलाम जल संचय अभियान शुरू किया है। गुजरात सोलर रूफ इंस्टॉलेशन के मामले में भी टॉप पे रहा है। पहले नंबर पे गुजरात, दूसरे नंबर पे महाराष्ट्र। अच्छा, गुजरात पुलिस भारत की पहली ऐसी पुलिस बनी है जिसके पास ट्रेजर गन मुहैया हुए हैं। इन क्वेश्चन का आंसर दिया है, सही आंसर जिनका था जया मिश्रा, भूपेंद्र ठाकुर, प्रकाश कोरे, प्रिंस कुमार, आशिका गुप्ता, इन सभी का आंसर सही था। अच्छा, कल हमने एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक पे बात की थी। एक मुहिम है hashtag speak up for SSC railway student. खुशी की बात यह है कि जितने भी स्टूडेंट इससे जुड़े, ना बल्कि जुड़े, साथ ही साथ उन्होंने ट्वीट किया और वर्ल्ड में पाँचवें नंबर पे 9 घंटे तक ट्विटर पे इसको ट्रेंडिंग में रखा और इंडिया में पहले नंबर, माफ़ कीजिएगा, वर्ल्ड में, हाँ वर्ल्ड में पाँचवें नंबर पे और इंडिया में पहले नंबर पे ये 9 घंटे तक ट्रेंड में रहा। तो रुकना नहीं है, ये खुश, खुशी का बात नहीं है, ठीक है, खुशी की बात है कि हमने इस मुहिम को यहाँ तक पहुँचाया सबने मिलकर। तो अभी रुकना नहीं है, रुकना तब है जब तक कि सरकार इस पर कोई कामयाब एक्शन नहीं लेती, और रुकना बिल्कुल नहीं है। जितने भी आपके study related Facebook, WhatsApp, Telegram जितने भी ग्रुप हैं, ग्रुप हैं फैला दीजिए। जितने भी आपके स्टूडेंट्स हैं, अगर आप जितने भी आपके फ्रेंड हैं, टीचर हैं, टीचर तो जुड़ ही गए हैं, स्टूडेंट का जुड़ना बाकी है, जुड़िए ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में, इसमें जुड़िए ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में, और इस मुहिम को तब तक बनाए रखिए जब तक कि गवर्नमेंट इस पर एक्शन नहीं ले लेती। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। हाल ही में दुनिया का सबसे बड़ा सोलर वृक्ष भारत के किस राज्य में स्थापित हुआ है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन है पश्चिम बंगाल। भारत का सबसे बड़ा सोलर वृक्ष पश्चिम बंगाल के दुर्गापुर में स्थापित हुआ है। अब बात है वेस्ट बंगाल की, तो वेस्ट बंगाल की कैपिटल क्या है? तो वेस्ट बंगाल की कैपिटल है कोलकाता। अच्छा, कोलकाता, कोलकाता से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, कोलकाता किस नदी के किनारे स्थित है? तो कोलकाता हुगली नदी के किनारे स्थित है।
अच्छा, पश्चिम बंगाल के सीएम जो हैं वो है तो हैं ममता बनर्जी और गवर्नर हैं जगदीप धनखड़। अच्छा, पश्चिम बंगाल से एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, भारत की पहली मेट्रो 1984 में, ये भी पश्चिम बंगाल में ही शुरू हुई थी। और अब जो बन रही है अंडर वाटर ट्रेन, भारत की पहली अंडर वाटर रेलवे ट्रेन बोले, ये भी अब पश्चिम बंगाल से ही चलेगी। सब्जी के मामले में अभी हाल ही में भारत सरकार का इंडेक्स आया जिसमें सब्जी के मामले में पश्चिम बंगाल टॉप पर रहा है। अच्छा, फल के मामले में कौन? तो फल के मामले में आंध्र प्रदेश। अच्छा, ये जो है सोलर की बात है, तो सोलर से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। मध्य प्रदेश के रीवा में सात सौ छियालीस, सात सौ छियालीस मेगावाट की मेगावाट कैपेसिटी की सोलर पार्क, एशिया का सबसे बड़ा सोलर प्लांट है, वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मध्य प्रदेश के रीवा में शुरू किया है। अच्छा, इंटरनेशनल सोलर अलायंस आईएसए, उसे लेटेस्ट कंट्री कौन है जो ऐड हुआ, यानी कि लास्ट कंट्री, वो है निकोरागुआ। अच्छा, इंटरनेशनल सोलर अलायंस, इसकी स्थापना तो हुई थी 2015 में, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो इसका हेडक्वार्टर है हरियाणा के गुड़गांव में। अच्छा, ये जो है दुनिया का सबसे बड़ा सोलर वृक्ष, इसकी कैपेसिटी कितनी है? तो इसकी कैपेसिटी 11.5 किलोवाट, मेगावाट नहीं किलोवाट। अच्छा, मध्य प्रदेश का एक गांव है उसका नाम है बैतूल, जो कि 100% सौर ऊर्जा पर संचालित होता है। तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिलती है। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए, क्योंकि डेली मॉर्निंग में ये वीडियो 5 बजे अपलोड होती है, तो सबसे पहले आपको ये वीडियो का नोटिफिकेशन जाएगा और समय पे आप इस वीडियो को देख के लाभ उठा पाएंगे। साथ ही साथ आप इंस्टाग्राम और टेलीग्राम ग्रुप दोनों ज्वाइन कर लीजिए, दोनों का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। टेलीग्राम ग्रुप पे आपको इस क्वेश्चन के पीडीएफ मिलेंगे और इंस्टाग्राम पे आपको डेली स्टैटिक और Current Affairs के क्विज मिलेंगे, तो आपका रिवीजन होता रहेगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेकंड, हाल ही में मिंत्रा ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो इस क्वेश्चन का right answer option B Kiara Advani. Kiara Advani को मिंत्रा ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। अदर ऑप्शन को डील करें, ऑप्शन है मनीषी छिल्लर, इनको एडिडास ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। ऑप्शन सी है दीपिका पादुकोण, ऑप्शन डी है पीवी सिंधु। इन दोनों को भारत की लक्ष्मी का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है भारत सरकार द्वारा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड, यूकेआईबीसी, यहाँ पे मिसप्रिंट है, आप सही कर लीजिए, मैं बोल दे रहा हूँ क्या, the UK India Business Council, the UK India Business Council ने अपना नया सीईओ किसे नियुक्त किया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन है जयंत कृष्णा। जयंत कृष्णा को यूकेआईबीसी ने अपना नया सीईओ नियुक्त किया है। तो यूकेआईबीसी इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना हुई थी 1993 में। इसका हेडक्वार्टर है इंग्लैंड में और इसका नया सीईओ नियुक्त हो गए हैं जयंत कृष्णा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्थ, हाल ही में रिलीज हुई किताब कोरोना कविता काल के लेखक कौन है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए श्रीधरन पिल्लई। ये कौन है? तो मिजोरम के गवर्नर है। अच्छा, मिजोरम के सीएम कौन है? तो मिजोरम के सीएम है जोरामथंगा। अच्छा, मिजोरम से हाल ही में Current Affairs का क्वेश्चन बना है। मिजोरम में हाल ही में मिजोरम का पहला mega food park, Harsimrat Kaur Badal कौन है? फूड प्रोसेसिंग मिनिस्टर है हमारी यूनियन कैबिनेट में, उन्होंने मिजोरम का पहला मेगा फूड पार्क मिजोरम में शुरू किया है।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, एकलव्य पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी इशिका चौधरी। इशिका चौधरी को एकलव्य पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है। अदर ऑप्शन को डील करें कौन? नीलकंठ भानुप्रकाश। नीलकंठ भानुप्रकाश इनको हाल ही में विश्व मानसिक कैलकुलेशन चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल इनको मिला है। कौन है? तो नीलकंठ भानुप्रकाश। अच्छा, ऑप्शन बी है सत्येंद्र सिंह लोहिया, ये है पारा स्विमर, इनको वाटर एडवेंचर में तेंजिंग नोर्गे नेशनल अवार्ड मिला है। इसका चौधरी इनको तो एकलव्य पुरस्कार मिल गया। और सुधा पिनेली को कल ही मैंने बताया राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, हाल ही में किसी संस्था ने ease of doing business index के प्रकाशन पर रोक लगा दी है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन है वर्ल्ड बैंक। अच्छा, वर्ल्ड बैंक जो है वही वर्ल्ड बैंक है ease of doing business index जारी करता है। हाल ही में जो है ease of doing business index जारी हुआ है, उसमें क्या हुआ है कि कुछ डेटा की गड़बड़ी हो गई है, हेरफेर हो गई है, तो उस वजह से वर्ल्ड बैंक ने इस पर रोक लगा दी है। तो बात है वर्ल्ड बैंक की, तो वर्ल्ड बैंक की स्थापना कब हुई थी? तो वर्ल्ड बैंक की स्थापना हुई थी 1944 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो इसका हेडक्वार्टर है यूएसए के वॉशिंगटन डीसी में। और इसका वर्तमान में प्रेसिडेंट कौन है? तो डेविड मालपास। और इसके सीईओ कौन है? अंशुला कांत। अच्छा, आईएमएफ ऑप्शन भी है, यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, ये कौन सा डाटा रिलीज करता है? तो वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक डाटा जो है उसको ये रिलीज करता है। वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक में क्या होता है, कंट्री के जितने भी जीडीपी होते हैं उनका ये डाटा का इंडेक्स है। ऑप्शन सी है डब्ल्यू ई एफ यानी कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, ये जेंडर गैप इंडेक्स जारी करता है, जिसमें हाल में जो जारी हुआ है उसमें भारत का रैंक है 102 और पहले नंबर पे कौन रहा है? तो पहले नंबर पर है आइसलैंड। ये है ऑप्शन डी ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल, ये कौन सा डाटा रिलीज करता है? तो ये करप्शन इंडेक्स जारी करता है, जिसमें भारत का रैंक है 80 और डेनमार्क इस पर टॉप पर है, डेनमार्क में सबसे कम करप्शन है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, हाल ही में इसराइल ने किस देश के साथ अपनी पहले कमर्शियल एयर सर्विस शुरू की है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन है यूएई। कल ही के क्वेश्चन में मैंने बताया था यूएई, यूएई और इसराइल, तो यूएई ने क्या किया, अपने संसद में एक प्रस्ताव पारित किया। क्या प्रस्ताव था? तो यूएई पहले बाइकाट करता था, यानी कि बहिष्कार, किसका? तो इसराइल का। उस प्रस्ताव में यूएई ने इसराइल को बाइकाट करना छोड़ दिया है। कुछ दिन पहले यूएई, यूएई और इसराइल ने दोनों मिलकर पीस अकॉर्ड पे साइन किया। उस पीस अकॉर्ड का नाम क्या है? तो अब्राहम। यूएसए के प्रेसिडेंट है डोनाल्ड ट्रंप, इनके इन्वॉल्वमेंट के बाद इन दोनों ने पीस अकॉर्ड पे साइन किया। कल के क्वेश्चन में मैंने एक और चीज़ बताई, इसराइल ने पहला अपना टेलीफोन सर्विस, यूएई और इसराइल दोनों ने अपना पहला टेलीफोन सर्विस शुरू किया है एक दूसरे देशों के साथ।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, हाल ही में अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में हाई स्पीड फोर जी सेवा शुरू करने वाला पहला नेटवर्क ऑपरेटर कब बना है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी एयरटेल। एयरटेल ने अंडमान निकोबार द्वीप समूह में हाई स्पीड फोर जी सेवा शुरू करने वाला पहला नेटवर्क ऑपरेटर बना है, तो एयरटेल। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 1995 में। इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में और इसके वर्तमान में जो सीईओ है वो है सुनील भारती मित्तल। अब मैप में अंडमान और निकोबार द्वीप समूह को देख लेते हैं। ये है अंडमान। अच्छा, आप समझ रहे होंगे कि ये मैप मैंने क्यों यूज़ किया है, चेन्नई का मैप और अंडमान, केवल तो अंडमान और निकोबार का बात था, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट बात बतानी थी। कुछ दिन पहले चेन्नई और अंडमान निकोबार द्वीप समूह के बीच में ऑप्टिकल ऑप्टिकल फाइबर बिछाने की जो प्रक्रिया है वो शुरू की गई थी, तो इसलिए मैंने जानबूझ के इसको लगाया है। अच्छा, ये जो ऑप्टिकल फाइबर है वो कौन बिछाएगा? तो ये बिछाएगा बीएसएनएल, लेकिन फोर जी सेवा शुरू करेगा कौन? एयरटेल। ये देख लीजिए, अंडमान निकोबार में भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी अंडमान निकोबार के ये है ग्रेट निकोबार, यहाँ पे है बैरन आइलैंड, यहीं पे सक्रिय ज्वालामुखी है, भारत का पहला सक्रिय ज्वालामुखी। एग्जाम में ये क्वेश्चन बना है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, हाल में भारत में कौन से आधुनिक हथियार को खरीदने के लिए रूस के साथ समझौता किया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन है A K two zero three assault rifle. इसको भारत रसिया के साथ खरीदेगा, इसकी समझौता भारत ने किया है। अच्छा, रसिया जो है हाल में ग्लोबल मिलिट्री पावर इंडेक्स में दूसरे नंबर पर आया है। दूसरे नंबर पर रसिया है, पहले नंबर पर यूएसए, तीसरे नंबर पर चाइना, चौथे नंबर पर इंडिया, पांचवा नंबर है जापान। अच्छा, रसिया, रसिया की कैपिटल क्या है? तो रसिया की कैपिटल है मॉस्को, इसकी करेंसी है रशियन रूबल, इसके वर्तमान में प्रधानमंत्री हैं मिखाइल मिशुस्तिन और प्रेसिडेंट है व्लादिमीर पुतिन। अब बात है भारत की, तो भारत के बारे में थोड़ी सी जानकारी कर लेते हैं। सबसे पहले कोऑर्डिनेट जान लेते हैं। कोऑर्डिनेट है, अच्छा ग्लोब में जब आप देख रहे होंगे, अगर सपोज कीजिए अगर ग्लोब है तो ग्लोब यहाँ है, ये हो गया आपको इक्वेटर, ठीक है। इक्वेटर से भारत जो है सात सौ छियासी, सात सौ छियासी किलोमीटर ऊपर है, तो इक्वेटर पास नहीं करता है भारत से, ये तो पहले जानकारी हो गई। अच्छा, ग्लोब में भारत का जो डायरेक्शन है वो है नॉर्थ ईस्ट, ठीक है, कोऑर्डिनेट में इसका यूज होगा वो जान लीजिए। दक्षिणम यहाँ से स्टार्ट कीजिए, सदर्न कोऑर्डिनेट है 8.4 डिग्री नॉर्थ, नदर्न है 37 डिग्री 6 मिनट नॉर्थ, ईस्टर्न है 97.25 ईस्ट और वेस्टर्न है 68.7 ईस्ट। फिर से सुनिए, ये जो है सदर्न, सदर्न है 8.4 नॉर्थ, नदर्न है 37 डिग्री 6 नॉर्थ, ईस्टर्न है 97 डिग्री 25 मिनट ईस्ट और ये जो है वेस्टर्न है 68 डिग्री 7 मिनट ईस्ट। अच्छा, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर भारत के किन किन राज्यों से गुजरती है? तो टोटल आठ राज्यों से गुजरती है, तो वो कौन कौन से आठ राज्य हैं उनको देखिए एक बार मैप में आप ध्यान से देखिए, आपको निश्चित याद ही हो जाएगा। यहाँ से देखिए, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। कौन कौन? गुजरात, राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल, मिजोरम, त्रिपुरा, आठ राज्य, ठीक है।
ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। और भारत का जो मानक समय रेखा है यानी कि साढ़े बेरासी डिग्री, वो यहाँ से शुरू होता है। आप देखिए यहाँ से उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, कौन कौन? यूपी, मध्य प्रदेश छूट गया, उत्तर प्रदेश है, यहाँ देखिए मध्य प्रदेश भी टच कर रहा है, उसके बाद छत्तीसगढ़ है, उड़ीसा है और आंध्र प्रदेश। शॉर्ट में याद कीजिए ये यूपी, एमपी, एपी, उड़ीसा और छत्तीसगढ़। मानक समय रेखा साढ़े बेरासी डिग्री। अब देखिए भारत के पड़ोसी देश कौन कौन से हैं? तो पड़ोसी देश है पाकिस्तान है, अफगानिस्तान है, चाइना है, नेपाल है, भूटान है, उसके बाद म्यांमार है और बांग्लादेश। श्रीलंका नहीं करता है, भूभाग नहीं शेयर करता है, ये पाक स्टेट से डिवाइड हो जाते हैं, ठीक है। तो अगर ये क्वेश्चन पूछा गया है, अगर ये फिर से अगर आपसे पूछा जाए, अगर क्वेश्चन ऐसा पूछा जाए कि कौन सा भारत का पड़ोसी देश सबसे ज़्यादा भारत के साथ सीमा शेयर करता है, तो ये कौन सा है? तो ये है बांग्लादेश, चालीस छियानवे, चार हज़ार छियानवे किलोमीटर ये शेयर करता है। यानी कि जितने भी पड़ोसी देश हैं उन सभी में बांग्लादेश सबसे ज़्यादा भारत के साथ सीमा शेयर करता है। यह है इकसठ सौ किलोमीटर, इकसठ सौ किलोमीटर, ठीक है। अगर द्वीपों के सहित बात करें, यहाँ द्वीप है, लक्षद्वीप ये है और यह अंडमान निकोबार, इन दोनों को अगर ऐड कर लिया जाए तो जल का जितना हो गया वो हो गया कितना बाउंड्री अगर जल के साथ सेवन पॉइंट सात हज़ार पाँच सौ सोलह किलोमीटर, ठीक है। अगर केवल भूभाग का बात करें तो भूभाग का बाउंड्री कितना है यार, आप बोलिए, भूभाग तटरेखा कितने किलोमीटर में फैली हुई है? तो यह है पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर। अगर दोनों टोटल को ऐड कर लें तो पंद्रह हज़ार दो सौ और सात हज़ार पाँच सौ सोलह किलोमीटर ये हुआ बाईस हज़ार सात सौ सोलह किलोमीटर। तो ये भी एग्जाम में पूछा गया है। कितने राज्य हैं जिनके पास कोस्टल बाउंड्री है? आप घर में मैप रखिए और मैप के साथ देखिए, ठीक है। ये गुजरात है, ये महाराष्ट्र है, फिर कर्नाटका है, गोवा छूट गया यहाँ पे, गोवा, ठीक है। गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, वेस्ट बंगाल। कौन कौन से हैं? गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरला, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, वेस्ट बंगाल। अब बात है भारत की सबसे लंबी तटरेखा किस राज्य के पास है? तो यहाँ देखिए गुजरात के पास है पहला नंबर, दूसरा आंध्र प्रदेश, तीसरा तमिलनाडु और सबसे छोटा गोवा। तो जितना जरूरी बनता था कोशिश की मैंने आपको बताने की। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेंथ, आरोग्य मित्र कहाँ नियुक्त किए गए हैं? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश में आरोग्य मित्र नियुक्त किए गए हैं। अच्छा, हरियाणा में हाल में किसान मित्र नियुक्त किए गए हैं, राजस्थान में स्वास्थ्य मित्र। अच्छा, आंध्र प्रदेश एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बना है क्या? तो आंध्र प्रदेश की रिसेंट में तीन कैपिटल बनी है, क्या क्या? विशाखापट्टनम, अमरावती और कुरनूल। विशाखापट्टनम वो क्या है? लेजिस्लेटिव कैपिटल है। अमरावती जो है वो एग्जीक्यूटिव कैपिटल है और कुरनूल जो है वो जुडिशियल कैपिटल है। आंध्र प्रदेश के सीएम कौन है? तो जगनमोहन रेड्डी हैं वर्तमान में, और गवर्नर कौन है? तो विश्वभूषण हरिचंदन। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, हाल ही में किस महीने को पोषण माह के रूप में मनाने की घोषणा की गई है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए, सितंबर को भारत में अब पोषण माह के रूप में जाना जाएगा। हाल में कुछ दिन पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का मन का बात कार्यक्रम जो हुआ, तो अब तक प्रधानमंत्री का सबसे ज़्यादा डिसलाइक किया जाने वाला प्रोग्राम रहा है। इतना स्टूडेंट ने डिसलाइक किया, गवर्नमेंट को जाकर बाद में अपना उसका जो चैट बॉक्स है यानी कि कमेंट बॉक्स, उसको बंद करना पड़ा। तो ऐसा ही आप करते रहिए, बहुत अच्छा मुहिम है, आप लगे रहिए, रुकना नहीं है बस। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ, हाल ही में बच्चों के लिए पहला अखबार द यंग माइंड कहाँ लॉन्च किया गया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन है असम। असम में बच्चों के लिए पहला अखबार द यंग माइंड लॉन्च किया गया है। बात है असम की, तो असम के कैपिटल क्या है? तो असम की कैपिटल है दिसपुर। असम के सीएम कौन है? तो सर्वानंद सोनोवाल और गवर्नर हैं जगदीश मुखी। अच्छा, असम के गुवाहाटी में हाल ही में भारत का सबसे बड़ा नदी रोपवे वो शुरू किया गया है। किस नदी पे? तो ब्रह्मपुत्रा नदी, उसका लेंथ है एक दशमलव आठ किलोमीटर। भारत में जो सबसे पहले जो अखबार शुरू किया गया था उसका नाम क्या था? तो द बंगाल गैजेट। हालांकि वो इंग्लिश में थी लेकिन पहला अखबार है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, हाल ही में जो रूबी का निधन हुआ है, ये कौन थे? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी, ये पत्रकार भी थे और कार्टूनिस्ट भी थे, इनका निधन हो गया जो रूबी। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में दुनिया के तीसरे सबसे अमीर व्यक्ति कौन बने हैं? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option D Elon Musk. Elon Musk Mark Zuckerberg जो फेसबुक के सीईओ हैं, फाउंडर हैं, उनको हटाकर अब तीसरे नंबर के सबसे धनी व्यक्ति हो गए हैं विश्व में एलन मस्क। एलन मस्क की स्पेसएक्स के कंपनी के सीईओ हैं, फाउंडर भी हैं। अच्छा, टेस्ला जो इलेक्ट्रिक कार बनाती है उसके भी सीईओ हैं कौन? Elon Musk. तो आज के क्वेश्चन समाप्त होते हैं। अब बात है क्वेश्चन ऑफ द डे की। हाल ही में भारत के पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी का निधन हुआ है, ये कितने नंबर के राष्ट्रपति थे? ऑप्शन है तेरह, बारह, ग्यारह, चौदह। कौन सा सही है आप जाइए बताइए। हाँ, एक बात जरूर बताइए, इनको भारत रत्न कब मिला था? और कोशिश कीजिए कि जो राष्ट्रपति व्यक्ति वाइज, यानी कि ये तो जितने नंबर के हुए हैं, इनसे पहले जितने भी थे, कोशिश कीजिए कि सीक्वेंस वाइज लिख देने के लिए। कुछ नहीं होगा, आपकी जानकारी बढ़ेगी। कर सकते हैं तो करिए, नहीं कर सकते हैं कोई बात नहीं। अच्छा हाँ, आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। Thanks for watching.